सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दबाईए बेल आइकन को लेटेस्ट क्रिकेट न्यूस और अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का एक और नए और इंटरस्टिंग वीडियो में दोस्तो आज की वीडियो में बात करने वाले है एक ऐसे टॉपिक के उपर जिसके पीछे जो है हाली में बहुत सारी अफवाई उड रही है बहुत सारी खबर आ रही है कि जो क्रीज गेल है वो रोयल सरेंजर्जस बैंगलोर की टीम के तरफ से खेलने वाले है तो आज की पंजाब के टीम की हम सभी को पता है कि जो केंग्स 11 पंजाब की टीम है वो आई पील 2019 के लिए बहुत बड़े बड़े बदलाव कर रही है अपने टीम के अंदर जो है कुछ नए नए प्लेयर्स को सामिल कर रही है सबसे पहले पंजाब की टीम ने मारकस टॉइनिस को दे क्रिस गेल है उनको पंजाब की टीम छोड़ने वाली है और जो बैंगलोर है वो उन्हें आउक्षन के अंदर से खरी देगी अब बात कर लेते हैं बैंगलोर की तो बैंगलोर की टीम जो है आई पेल 2019 के लिए एक नई रननीती बना रही है कि जो बहुत सारे ओल राउंडर से उनको अपने टीम में श्रामिल करने का मारकास टॉइनिस को उनने अपने टीम में लिया और वहीं जो उनके बहुत अच्छे वल्लेबास थे मंदीप सिंग जिन्होंने हर मैच में अच्छे खासा स्कोर किया था उनको उन्होंने छोड़ दिया उसके बात जो है बैंगलो की टीम है वो क्रीस गेल को रिटेन करने वाली है तो रस्तों आप सभी जो है इन अफवाओं से दूर रहिए जितनी भी जूटी खबर है उन सबसे दूर रहिए अगर आपको सची खबर चाहिए अच्छी खबर चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए यहाँ प झाल